अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं महमूद अहमद। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको वाटर पंप कंट्रोलर के ऑटो और manual दोनों तरह के connection करना सिखाएंगे। ये एक अदद सेलेक्टर स्विच है। इस स्विच को हम राइट की तरफ सेलेक्ट करके जो भी हमारा वाटर पंप है उसको ऑटोमेटिक ऑन ऑफ करवा सकते हैं। आप चाहें तो Float switch के ज़रिए इसको ऑटोमेटिक ऑन ऑफ करवा सकते हैं, आप चाहें तो टंकी स्विच के प्रेशर स्विच के ज़रिए इसको ऑटोमेटिक ऑन ऑफ करवा सकते हैं। और अगर आप इसी स्विच को लेफ्ट साइड की तरफ सेलेक्ट करेंगे तो जो भी आपका वाटर पंप है आप उसको मैनुअली भी ऑन कर सकते हैं और सेंटर में सेलेक्ट करके आप इसको टोटल ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों इस सेलेक्टर स्विच की बैक साइड पर चार पॉइंट बने हुए हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि नीचे वाले दो पॉइंटों को हमने wire के जरिए लिंक डालकर आपस में connect कर दिया है और अभी ये ऊपर की तरफ दो जो पॉइंट हैं वो अलग अलग हैं जो कि आपको नजर आ रहे हैं। सर्किट के लिए जो चीजें इस्तेमाल करेंगे वो हम करेंगे एक अदद कॉन्टैक्टर स्विच जिसके साथ ओवरलोड जो ये जो रिले है ये कनेक्टेड होगी। ए वन और ए टू के दो पॉइंट हैं जो कि इस कॉन्टैक्टर स्विच की कॉइल को ऑन और ऑफ करने के लिए स्टार्टिंग के पॉइंट है। और इसके अलावा इस ओवरलोड रिले के ऊपर एन सी के दो पॉइंट हैं, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं नाइन्टी फाइव और नाइन्टी सिक्स नंबर के ये जो दो पॉइंट हैं ये एन सी पॉइंट है और ये एन ओ के दो पॉइंट है नाइन्टी सेवन और नाइन्टी एट। ब्लैक कलर को हम न्यूट्रल के तौर पर इस्तेमाल करेंगे और ब्लैक कलर को हम अपने ब्रेकर में मौजूद न्यूट्रल के पॉइंट के साथ connect कर देंगे इस तरह। दोस्तों इसी ब्लैक wire के दूसरे एंड को हम अपने कॉन्टैक्टर स्विच के ए वन के पॉइंट पर connect कर देंगे इस तरह, जैसा कि आपको नजर आ रहा है। दोस्तों रेड कलर की wire को हम मेन फेज के तौर पर connect करेंगे और इस रेड के एक एंड को हम अपने ब्रेकर में मौजूद मेन फेज के पॉइंट पर connect कर देंगे इस तरह। तो इसी रेड wire के दूसरे एंड को हम अपनी ओवरलोड के ये जो हमारे दो पॉइंट थे एन सी के नाइन्टी सिक्स और नाइन्टी फाइव, इसको हम नाइन्टी सिक्स नंबर पॉइंट पर connect कर देंगे इस तरह। एन सी के ये जो दो पॉइंट है। एक और रेड wire को हम अपनी इसी ओवरलोड रिले के एनसी वाले ये दो पॉइंट थे नाइन्टी सिक्स पर हमने wire connect कर दी थी। ये जो ये जो इसका दूसरा पॉइंट है नाइन्टी फाइव नंबर पचानवे नंबर, यहाँ पर एक रेड wire को connect करेंगे। और इसी रेड wire को हम अपने सेलेक्टर स्विच के ये जो नीचे की तरफ दो पॉइंटों को हमने रेड wire के जरिए लिंक किया था, लूपिंग किया था, इसी के साथ connect कर देंगे इस तरह, जैसा कि आपको नजर आ रहा है। यानी ये जो हमारी रेड wire है पहले इस स्विच के साथ connect होगी, इन दोनों के साथ इकट्ठी लूपिंग हो जाएगी। और अभी हम एक और wire को ये जो हमारे सेलेक्टर स्विच के ऊपर की तरफ दो पॉइंट खाली हैं इनमें से किसी भी एक पॉइंट के साथ इस तरह connect कर देंगे। और इसी रेड wire के दूसरे एंड को हम अपने कॉन्टैक्टर स्विच के ए टू के पॉइंट के साथ connect कर देंगे इस तरह, जैसा कि आपको नजर आ रहा है। तो अपने Float switch से आने वाली किसी भी एक wire को हम अपने सेलेक्टर स्विच की बैक साइड पर ये जो हमारा एक पॉइंट फारग था इसके साथ ऊपर की तरफ इस तरह connect कर देंगे, जैसा कि आपको नजर आ रहा है। और इसी Float switch की दूसरी wire के साथ एक और रेड कलर की wire को हम connect करेंगे इस तरह। और इसी रेड कलर के दूसरे एंड को हम अपने कॉन्टैक्टर स्विच के ए टू के पॉइंट के साथ connect करेंगे यहाँ पर, जहां पर हमने इससे पहले भी wire connect की थी। यानी न्यूट्रल डायरेक्ट हमारे कॉन्टैक्टर स्विच को आ चुकी है ए वन के पॉइंट पर। ए टू के पॉइंट पर हमने दो wire connect की है, एक जो है सिलेक्टर स्विच से आ रही है, अगर हम मैनुअली चलाएंगे तो डायरेक्ट पावर यहाँ से मिलेगी, और दूसरी Float switch से आ रही है। अगर हम इस सिलेक्टर स्विच को ऑटो पर सेलेक्ट करेंगे तो ये जो Float switch के जरिए वायर आएगी मेन फेज, वो इस तरह connect होगा इसके साथ।
दोस्तों ओवरलोड रिले के ऊपर की तरफ ये जो दो वायरें हमने connect की हैं, ये वायरें connect की हैं कंट्रोल की, और ये जो नीचे की तरफ तीन पॉइंट है जैसा कि आपको नजर आ रहा है वन टू थ्री, यहाँ पर हम आउटपुट पर अभी सिंगल फेस के तौर पर एक लैंप को connect किया है और थ्री फेस के तौर पर आप तीनों तारों को यहाँ पर connect करेंगे। और इस ओवरलोड को इस्तेमाल करने का यही फायदा होता है कि यहाँ पर जो है आपको एम्पेयर सेट करने का ऑप्शन मौजूद है, जैसा कि आपको नजर आ रहा है। अगर आपका वाटर पंप जो है दस एम्पेयर ले रहा है तो आप यहाँ पर इसको दस एम्पेयर पर सिलेक्ट कर दें।
दोस्तों आपको connection की और सर्किट की टेस्टिंग करवाने के लिए अभी हम सिंगल फेस की दो वायरों को यहाँ पर connect करेंगे। अगर आपके पास थ्री फेस पंप है तो आप तीनों फेस यहाँ पर connect करेंगे। दोस्तों अभी हम टेस्टिंग के लिए ब्रेकर में मौजूद अपनी बिजली की पावर को ऑन करेंगे। दोस्तों आपका वाटर पंप सिंगल फेस हो या थ्री फेस हो, कंट्रोल करने के ये जो connection है ये सेम ही होंगे। दोस्तों जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि अभी ये जो हमारा सिलेक्टर स्विच है ऑफ की पोजीशन पर है और अभी हम इसको ऑटो पर करेंगे ताकि हम घर पर मौजूद हों या ना हो, पानी कम होने की सूरत में हमारा वाटर पंप जो है ऑटोमेटिक ऑन और ऑफ होता रहे। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं इसका रुख ऊपर की तरफ है, हमारा वाटर पंप जो है ऑफ है। जो ही पानी ख़त्म होगा इसका रुख नीचे की तरफ होगा, हमारा वाटर पंप ऑन हो जाएगा। दोबारा फिर ऊपर पानी भर जाने की वजह से ऑफ, फिर नीचे की तरफ ऑन, फिर ऊपर की तरफ ऑन। और अगर आपका ये जो Float switch है किसी भी वजह से ख़राब हो गया या कोई भी मसला है, आप इसी वाटर पंप को मैनुअली ऑन करना चाहते हैं तो आप इसको इस तरह मैनुअल की पोजीशन पर करेंगे। इस तरह जैसा कि देख रहे हैं हमारा वाटर पंप ऑन हो चुका है, फिर ऑफ हो चुका है, फिर ऑन हो चुका है, फिर ऑफ हो चुका है। अगर आपका वाटर पंप जो है ज़्यादा एम्पेयर ले रहा है तो ये जो हमारी ओवरलोड रिले है इसको ज़्यादा एम्पेयर लेने की सूरत में ट्रिप करवा देगी। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि ये ऑन की पोजीशन पर है, अगर ज़्यादा लोड होगा या कोई प्रॉब्लम होगी तो इस तरह वो इसको ट्रिप करवा देगी, ऑफ करवा देगी। दोबारा फिर आप इसको प्रेस करके ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तरीका है अपने सिंगल फेस और थ्री फेस वाटर पंप को ऑटो और manual कंट्रोल करने का सिलेक्टर स्विच का इस्तेमाल करते हुए। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यकीनन हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल का विजिट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।